नमस्कार एक बार फिर स्वागता है आपका आपने फिनेक्स अकैडमी के यूट्यूब चैनल पर आज है 7 जन्वरी 2020 और 7 जन्वरी 2020 से करेंट अफेर के जितने भी इंपार्टेंट क्वेस्चन बन सकते हैं सारे इस वीडियो में डिसकस करने वाला हूँ और हर क्वेस्चन से रिलेटेट इंपार्टेंट फैक्ट के बारे में बताऊंगा तो आप पूरा वीडियो बहुत ही ध्यान से देखिए और लास्ट में आपसे क्वेस्चन भी पूछूंगा उसका एंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है इस वीडियो की पीडियो फाइल हमारे टेलिग्राम चैनल से जुड़के प्राप्त कर सकते हैं और अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे चलिए स्टार्ट करते हैं कल के क्वेस्चन का रिवीजन फटा फट से पहला कोईस्चन है इंडियन ब्लाइंड स्पोर्ट एसोसियेशन जनवरी 2020 में नेत्रहीनों के लिए खेल का आयोजन कहा कर रहा है तो दोस्तो नई दिल्ली में नेत्रहीनों के लिए खेल का आयोजन किया जा रहा है दूसरा को इस चनए युवाओं में e-cigarette की लत की बढ़ती समस्या से निपटने के लिए किस देश की सरकार ने e-cigarette पर आंसिक प्रतिबंद लगाया है तो दोस्तो अमेरिकी सरकार ने e-cigarette पर आंसिक रूप से प्रतिबंद लगाया है तीसरा को इस चनए global child portgy award 2020 किस ने जीता है तो दोस्तो सुचेता सतीस जी ने global child portgy award जीता है चौता को इस चनए unicef दौराजारी आंकडों के अनुसार वैसी इस तर पर किस देश ने 1 जनवरी 2020 को जन्म लेने वाले सिसुओं की संख्या सबसे अधिक है तो दोस्तों भारत में अगला कोईश्चन है भारतिया टीम के किस खिलाडी ने हाल ही में अंतरराश्टिया क्रिकेट के सभी फारमेटों से सन्यास लेने की घोश्रा की है तो दोस्तों इर्फान पठान ने अंतरराश्टिया क्रिकेट के सभी फारमेटों से सन्यास लेने की घोश्रा कर दी है अगला कोईश्चन है टरम प्रसासन ने किस देश के सैनिकों के लिए अपने सैन प्रसिच्छन कारिक्रम को सुरू करने के लिए मंजूरी दे दी है तो दोस्तों पाकिस्तान सैनिकों के प्रसिच्छड करने के लिए टरम प्रसासन ने मंजूरी दे दी है साथवा कोईश्चन है वैज्ञानिकों को किस देश के सुमित्रा के जंगलों में दुनिया का सबसे बड़ा खिला फूल मिला है तो दोस्तों इंडोनेसिया कहां इंडोनेसिया में दुनिया का सबसे बड़ा खिला फूल मिला है अगला कोईश्चन है इन में से किस क्रिकेट बोर्ड ने फिटनेस में फेल होने पर खिलाडियों पर जुर्माना लगाने की घोस्ला की है तो दोस्तो पाकिस्तानी क्रिकेट बोर्ड ने फिटनेस में फेल होने पर खिलाडियों पर जुर्माना लगाने की घोर्षा कर दी है अगला कोईश्चनाई आंध प्रदेश के मुख्य मंतरी Y.S. जगन मोहंडेडी ने Y.S.R. अर्योग्य श्री योजना का उद्गाटन कहां किया है तो दोस्तो एलूर में उद्गाटन किया गया कहां एलूर में अगला कोईश्चन है फाइब टी पहल निम्न लिखिद में किस राजय से संबंदित है तो दोस्तो उडीसा राजय से संबंदित है चलिए शुरू करते हैं आज के सेशन का पहला सवाल राष्टिय चिकित्षा आयोग के पहले अध्यच किसे चुना गया है तो दोस्तो सुरेश चंदर शर्मा को राष्टिय चिकित्षा आयोग के पहले अध्यच के रूप में चुना गया है दोस्तो चिकित्सा छेत्र में सुधार के पहल के तहट संसद ने भारतिय चिकित्सा परिशत के इस्थान पर राष्टिय चिकित्सा आयोग का गठन किया था। दोस्तो थोड़ी बात कर लेते हैं प्रोफेशर सुरेश चंद सर्माजी के बारे में तो दिल्ली में एम्स के कान नाग गला एम हेड नेक सरजरी विभाग के प्रमुक थे। अगला को इस्थान है अमेरिकी भासा विशेशक्यों ने किस सब्द को वर्ड आफ दा डिकेट चुना है। अगला कोईश्चन है करनाटक के पूर राजपाल टिये चत्रुवेदी का निधन हुआ वे करनाटक के कौन से नंबर के राजपाल थे। तो दोस्तों वे चौदवे नंबर के राजपाल थे। कौन से नंबर के चौदवे नंबर के। इसके साथ ही या 1984 से 1989 तक भारत के नियंतरक और महालेखा परिच्छा के पत पर भी रहे। जहीं की बात करें दोस्तों तो बांगलोर है। कहां रहे नंबर क्या है चौदवे करनाट कं से है। अगला कौश्चन है मिस टीन इंटरनेशनल 2019 का खिताब किसने जीता है तो दोस्तों आईउसी ढोलकिया जी ने मिस टीन इंटरनेशनल 2019 का खिताब जीता है दोस्तों या बढ़ोधरा से थी जिनोंने मिस टीन इंटरनेशनल 2019 का खिताब जीत लिया है दोस्तो और कुछ खिताबों की बात करते हैं जैसे Miss Universe 2019 किस ने जीता तो दोस्तो जोजा बिनी टुन जी ने Miss Universe 2019 का खिताब जीता दोस्तो या कहां से थी तो South Africa ते थी तो दोस्तो ये questions याद रखना बहुत important है इसलिए इसे हम option में लेके आए हैं जोजा बिनी टुन जी कौन है तो Miss Universe 2019 है और किस राज्य से है तो South Africa से है अब बात आती कि Miss Universe कहां हुई थी तो दोस्तो अमेरिका के जार्जिया अटलांटा में कहां अमेरिका के जार्जिया अटलांटा में Miss Universe 2000 संपन्न हुई थी जिसकी विनर थी जोजा बिनी टुन जी दोस्तो फिर बात आती है Miss World 2019 की तो Tony सिंग कौन था? Tony सिंग बनी थी Miss World 2019 दोस्तो Tony सिंग जमाइका की रहने वाली हैं अब बात आती है कि Miss World 2019 कहां हुआ था तो दोस्तों London में आयुजित हुआ था कहां London में आयुजित हुआ था और Miss World 2019 कौन बनी थी? तो दोस्तो Tony सिंग बनी थी दोस्तों एक और important fact बता देता हूँ कि भारत की सुमन राओ इस प्रतियोगिता में दोस्तों तीसरे नमबर पर थी कौन से? तीसरे नमबर पर थी Miss World 2019 की प्रतियोगिता में 2019 कौन है? तो दोस्तों सुमन राओ जी Miss India 2019 बनी थी? कौन? सुमन राओ Miss India 2019 बनी थी? दोस्तों Miss India 2019 कहो या फेमिना Miss India क्या? फेमिना Miss India या Miss India दोनों एकी बाते हैं या आप से पूछ लिया जाए कि Miss India 2019 कौन है? तो दोस्तों सुमन राओ पिमिना मिस इंडिया 2019 कौन है तो सुमना हो मतलब दोनों बातें एक ही हुई अगला question है common service center csc ने fast tech की बिक्रि के लिए किस payment buying के साथ समझोता किया है तो दोस्तों pay tm payment payment के साथ समझोता किया है common service center ने दोस्तो बात आती है कि fast tech क्या है तो या एक electronic toll connection system है क्या है या एक electronic toll connection system है जिसकी मदद से आप toll plaja में भी ना रुके अपना toll दे सकेंगे बस आपको वाहन पर fast tech लगाना होगा दोस्तो बात आती है कि इसकी शुरुवात कब ही थी तो दोस्तो 2014 से इसकी शुरुवात हुई थी दोस्तो बात आती है कि इसकी वैद्देता कितनी रहेगी तो दोस्तो इसकी वैद्देता पांच साल की होगी कितने साल की पांच साल की होगी यानि कि पांच वर्चों के बाद आपको नया fast tech बनवाना होगा दोस्तो यहां बात हुई है पेटियम पेमिंट बैंक की तो पेटियम पेमिंट बैंक के CEO कौन है तो दोस्तो सतीज कुमार गुपता पेटियम पेमिंट बैंक के CEO और मैनेजिंग डारेक्टर है कौन है CEO है और MDB है कौन सतीज कुमार गुपता जी दोस्तों बात कर लेते हैं CSC की मतलब की Common Service Center की तो Common Service Center के CEO कौन है तो दोस्तों दिनेश त्यागी जी है कौन है दिनेश त्यागी जी Common Service Center गौर्मेंट की E Governance Service है क्या है E Governance Service है अगला क्वेश्चन है सुकन्या परियोजना के तीसरे चरण का सुभारंब किसने किया तो दोस्तों कौलकत्ता पुलिस ने सुकन्या परियोजना के तीसरे चरण का सुभारंब किया है दोस्तों या परियोजना कौलकत्ता पुलिस के द्वारा सुरू की गई है ये तो बात आपको याद ही रखना है और दोस्तों बात आती कि इस परियोजना का उद्दे से क्या है तो सहर के स्कूलों और कालेजों में पढ़ने वाली लड़कियों को आत्मरच्छा प्रसिच्छड प्रदान करना क्या है इसका उद्दे से सहर के स्कूलों और कालेजों में पढ़ने वाली लड़कियों को आत्मरच्छा प्रसिच्छ प्रदान करना दोस्तों आपको हमारा सेसन अच्छा लग रहा हो तो फटा फट से लाइक करते रहो और वीडियो को जादा से जादा से शेयर करना क्योंकि आपके लिए बहुत मेहनत की जा रही है दोस्तों बात आती है पस्चिम बंगाल की तो पस्चिम बंगाल की दोस्तों मुख्य मंतरी कौन है और पस्चिम बंगाल की वरतमान मुख्यमंत्री कौन है तो दोस्तों मम्ता बनर जी है दोस्तों पस्चिम बंगाल के राज जपाल की बात करें तो जगदीब धनकरदी है कौन है जगदीब धनकरदी यहां के राज जपाल है और राजधानी की बात करें पस्चिम बंगाल की तो दोस्तो कूलकत्ता को City of Joy के नाम से जाना जाता है, किसके नाम से? City of Joy के नाम से कूलकत्ता को जाना जाता है, इसके साथ ही दोस्तों Cultural Capital of India के नाम से भी जानते हैं, किसके नाम से? Cultural Capital of India, मतलब कि भारत की सांस्कृतिक राज़दानी के रूम में कूलकत्ता को दोस्तों जान जाता है अगला कोईस्टिन है 63 में राष्टियन निसानेवाजी चैंपियंसिब में सौराफ चौधरी ने कौन सा मेडल जीता तो दोस्तों इन्होंने गोल्ड मेडल जीत के जंडे गार दिये हैं तो इन्होंने क्या जीत लिया है गोल्ड मेडल दोस्तों इन्होंने कौन सी प जीता है दोस्तों यहां बात आती है कि दूसरे इस्थान पर कौन रहा है तो दूसरे इस्थान पर रहे हैं हरियाणा के सबर जोथ सिंग कौन हरियाणा के सबर जोथ सिंग दूसरे इस्थान पर रहे हैं अब दोस्तों मेन फैक्ट की बात आती है कि 63 में राष्टी या निसान पर 30 फरदा मिन्हों ने सुन पदक जी था और दूसरी बात आप से पूछ ली जाए कि 63 राष्टिय निसानेवाजी चेंपियंसिप हुई कहा थी तो दोस्तों मद्यपर्देश के भोपाल में हुई थी दोस्तों यहां बात आई है मद्यपर्देश की तो मद्यपर्देश के सीम कौन है दोस्तों कमलनाद जी है आपको बिलकुल याद रखना है यह चीज़े और मद्यपर्देश के राज्यपाल की बात करें दोस्तों लाल जी टंडन जी यहां के राज्यपाल है और मद्यपर्द किसे जाना जाता है तो मध्य प्रदेश के नाम से जाना जाता है दोस्तों लाई करते रहुफ़टाफ़से अगला क्योश्चन है हाल ही में किस योजना के तहट फर्दी वाड़े करने के आरोब में 171 अस्पतालों को पैनल से बाहर कर दिया गया है तो दोस्तों आयुसमान भ 71 अस्पतालों को बाहर कर दिया गया है दोस्तों बात कर लेते हैं आयुसमान भारत स्वस्त भीमा योजना की तो इसकी दोस्तों सुरुआत कब हुई थी तो दोस्तों याद रखना 2018 में आयुसमान भारत स्वस्त भीमा योजना की सुरुआत हुई थी इंपार्टेंट है 2018 या कर रहा हूं मैं साल आना पांच लाक रुपए तक का स्वास्त बीमा कवर उपलब्द कराया जाता है अगला कोईश्चन है इन में से किस राज्य सरकार ने अरुण जेटली की जैन्ती को प्रतिवर्स राजकिया समारों के रूप में मनाने की घोस्ला की है तो दोस्तों बिहार सरकार ने अरुण जेटली जी की जैन्ती को प्रतिवर्स राजकिया समारों के रूप में मनाने की घोस्ला की है दोस्तों बात करते हैं अरुण जेटली की तो ये पूर्व केंद्रिय वित्त मंत्री थे कौन पूर्व केंद्रिय वित्त मंत्री थे और यह मनाया कब जाएग तो दोस्तो प्रत्य वर्ष 28 दिसंबर को इनकी जैनती के दिन पर राज्किय समारो के रूप में मनाया जाएगा दोस्तो बात करते हैं बिहार की तो बिहार के मुख्यमंतरी कौन है दोस्तो बिहार के मुख्यमंतरी दोस्तो नितीज कुमार जी है कौन है नितीज कुमार जी और बिहार के राज्यपाल की बात करें दोस्तों तो फागू चोहान जी है कौन फागू चोहान जी और बिहार की राजधानी की बात करें तो दोस्तों पटना इसकी राजधानी है क्या पटना याद रखना क्योंकि चीजे बहुत important है ये सब अगला पुरुस्कार से संगीत कलानिद पुरुसकार से संबानित किया गया। दोस्तों आई बात आती है कि संगीत कलानिद पुरुसकार दिया क्यूर जाता है। तो यह करनाटक संगीत से जुड़े साहित्त कारों को दिया जाता है। और इसे पुरुषकार को देता कौन है तो मद्राष साहित्य अकेदमी के दोरा यहाँ पुरुषकार दिया जाता है। दोस्तों इस पुरुषकार की शुरुवात कब हुई थी तो दोस्तों मदराश साहित एकैदमी की शुरुवात हुई थी 1942 से कब 1942 से इस पुरुषकार की शुरुवात हुई थी दोस्तों अब आपको पता हो गया होगा कि एस सौम्या जी कौन है तो एस सौम्या जी करनाटक सं प्रशिद्ध का है अग良ा क्वेस्चन ए वर्थ 2020 के पहले सिनेमा आवाड सो गोल्डेन गलोब का आयोजन कि सहर में किया मेपक तोaster 55 hills में किया गया या कहा है तो कार्णफोलिया में है कहा है कार्णफोलिया में बेवरली hills है दोस्तों कल आपसे पूछा गया था कि निम्न में किस राज्य सरकार ने नई खेलनी ती 2020 तयार करते हुए खिलाडियों के वेतन पिंशन और तीन नए अवार्डों की घोशला की है तो दोस्तों बहुत से कमेंट आएं और सभी कमेंट आलमोस्त सही है और तो इसका सही आप्सन क्या है आप्सन डी हिमानचल प्रदेश ने नई खेलनी थी 2020 तयार करते हुए खिलाडियों के वेतन पिंसन और तीन नए अवार्डों की घोशला की है आज का सवाल है जोरिन जोर ने अपना इस्तीफा सौब दिया वह किस देश के प्रदान मंतरी थे तो दोस्तों इसका एंसर आपको कमेंट बॉक्स में आताना है और आप कमेंट जरूर कीजिए क्योंकि आप जब कमेंट करेंगे तो वह चीजी आपको रट जाएंगी इसलिए मैं बोलता हूँ कमेंट जरूर करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और वीडियो को सेर करना ना भूले क्योंकि आपका प्यार ही हमें मोटिवेट करता है कि आपको अपने निरंतर प्रयासों से और कठिन परिश्रम करके आपको कुछ और अधिक दिया जा सके जिसे आप परिच्छा में सफल हो सके जैहिन